ये कहानी एक नशई कालू कौवे की है, जो कि हर समय बस नशा ही करता रहता था और नशा करके वे अपनी पत्नी और अपने बेटे को बहुत ही ज़्यादा मारता था। जंगल के सभी पक्षी भी उस नशई कालू कौवे से बहुत ज़्यादा परेशान आ गए थे, लेकिन वे कालू कौवा फिर भी बहुत ज़्यादा नशा करता था। एक दिन कालू कौवा नशा करके अपने घोंसले में आता है तो कालू कौवा अपनी पत्नी से कहता है,
रानी, मुझे भूख लगी है, मुझे भोजन दो, मुझे बहुत जोरों से भूख लगी है। कालू जी, आपके लिए तो भोजन बचा ही नहीं है। जो भोजन था वे मैंने और राजू ने खाकर खत्म कर दिया है। अब आपके लिए तो भोजन बचा ही नहीं है। क्या तुम दोनों को तो मेरी बिल्कुल भी चिंता नहीं है? मेरा भोजन भी तुम दोनों खाकर खत्म कर गए हो। अभी मैं तुम दोनों को बताता हूँ।
फिर कालू कौवे को बहुत ज़्यादा गुस्सा आ जाता है और वे कालू कौवा एक डंडी से रानी कौवी को बहुत ज़्यादा मारने लगता है और फिर कालू कौवा अपने बेटे को भी उस डंडी से बहुत ज़्यादा मारने लगता है।
मैं जा रहा हूँ नशा करने के लिए। थोड़ी देर बाद जब मैं वापस आऊंगा तो मुझे मेरा भोजन चाहिए, वरना इससे ज्यादा मारूंगा मैं तुम दोनों को।
ये कहकर वे नशई कालू कौवा वहां से चला जाता है।
<laughs> ये कालू जी तो हम दोनों को हर समय मारते ही रहते हैं, ना जाने इनकी ये नशे की आदत कब छूटेगी। इतनी जोर से भूख लगी है मुझे, मैं क्या करूं? मैं कहाँ से जाकर भोजन खाऊं? मुझे भोजन खाने के बाद नशा भी तो करना है। मुझे बहुत जोरों से भूख लगी है। हाँ, मैं एक काम करता हूँ, मैं किसी पक्षी के पास जाता हूँ और उससे भोजन छीनकर खा लेता हूँ।
इतना कहकर वे कालू कौवा किसी पक्षी के पास उसका भोजन छीनने के लिए चला जाता है। कालू कौवा एक बुलबुल के पास आता है और वे बुलबुल से कहता है,
लाओ बुलबुल, ये अंगूर मुझे दे दो, मुझे बहुत जोरों से भूख लगी है, मेरा बहुत दिल कर रहा है ये अंगूर खाने का। नहीं कालू कौवे, ये अंगूर मैं तुम्हें नहीं दे सकती हूँ। ये अंगूर मैंने अपने बच्चे के लिए रखा हुआ है। मेरा बच्चा खेलने के लिए गया है, जब वे वापस आएगा तो ये अंगूर मैं उसे दूंगी।
बुलबुल की ये बात सुनकर कालू कौवे को बहुत ज़्यादा गुस्सा आ जाता है और वे कालू कौवा डंडी से बुलबुल को बहुत मारने लगता है।
काफी देर मारने पीटने के बाद कालू कौवा बुलबुल का अंगूर लेकर वहां से चला जाता है और वे कालू कौवा एक पेड़ पर आकर वे अंगूर खाने लगता है।
वाह वाह वाह, कितने मजे का था ये अंगूर। ये अंगूर खाकर तो मुझे मजा ही आ गया। चलो अब मुझे नशा करना है, मैं नशा करने के लिए जाता हूँ।
फिर वे कालू कौवा नशा करने के लिए चला जाता है।
मम्मा, ये पापा हम दोनों को क्यों मारते हैं? हमारी तो कोई गलती भी नहीं होती है, फिर भी पापा हम दोनों को कितना मारते हैं। और ये पापा की नशे की आदत आखिर कब छूटेगी? ना जाने बेटा राजू, तुम्हारे पापा की ये नशे की आदत कब छूटेगी? राजू, हमारे जंगल में एक मीनू चिड़िया रहती है। मीनू चिड़िया बहुत समझदार है। मैं मीनू चिड़िया के पास जाती हूँ और मीनू चिड़िया से कहती हूँ कि वे कालू जी को समझाएं कि कालू जी हमेशा हमेशा के लिए ये नशे की आदत छोड़ दें। हाँ ठीक है मम्मा, आप मीनू आंटी के पास चली जाओ, मैं जब तक घोंसले में आराम से बैठा हूँ।
फिर वह रानी कौवी मीनू चिड़िया के पास चली जाती है।
मीनू चिड़िया, मैं बहुत ज्यादा परेशान हो गई हूँ। मेरे कालू जी हर समय नशा करते रहते हैं और वे नशा करके मुझे और राजू को बहुत ज्यादा मारते हैं। मीनू चिड़िया, मैं चाहती हूँ कि तुम कालू जी को समझाओ कि कालू जी हमेशा हमेशा के लिए ये नशे की आदत छोड़ दें। हाँ रानी कौवी, कालू कौवा हर समय नशा करता रहता है और वे नशा करके जंगल के पक्षियों को भी बहुत मारता है। मुझे कालू कौवे को तो समझाना ही होगा कि कालू कौवा ये नशे की आदत हमेशा हमेशा के लिए छोड़ दे।
कुछ देर के बाद मीनू चिड़िया कालू कौवे को ढूंढती हुई कालू कौवे के पास आती है और वे कालू कौवे से कहती है,
कालू कौवे, तुम्हें नशा करने में क्या मजा आता है? तुम नशा करके अपनी पत्नी और अपने बेटे को कितना मारते हो, और तो और तुम जंगल के पक्षियों को भी मारते हो। तुम ये नशे की आदत हमेशा हमेशा के लिए छोड़ दो। मीनू चिड़िया, तुम ज्यादा मेरी माँ मत बनो, मुझे जो करना होगा वो मैं करूँगा। तुम मुझे मत सिखाओ कि मुझे क्या करना है। देखो कालू कौवे, अगर आज तुम ये नशे की आदत नहीं छोड़ोगे तो कल जब तुम्हारा बेटा बड़ा होगा तो उसे भी नशे की आदत लग जाएगी और वे भी तुम्हारी तरह नशा करेगा। क्या ये अच्छा लगेगा तुम्हें? मीनू चिड़िया, ये सब मैं नहीं जानता हूँ। मैं तो अपने नशे की आदत कभी नहीं छोड़ूंगा और मेरे बेटे को जो करना है वो करे।
तुम यहाँ से चली जाओ, वरना तुम तो ये डंडी देख रही हो ना, इस डंडी से मैं तुम्हें बहुत मारूंगा। चलो यहाँ से चली जाओ। लगता है ये कालू कौवा अभी नशे में है, इसे समझाने का कोई फायदा नहीं है। अभी मुझे यहाँ से जाना होगा।
फिर वह मीनू चिड़िया वहां से चली जाती है।
बड़ी आई मुझे समझा रही थी कि मैं ये नशे की आदत छोड़ दूं। मैंने अपनी पत्नी की एक न सुनी तो मैं इस चिड़िया की क्या बात मानूंगा।
फिर इस तरह कालू कौवा नशा करता रहता और कालू कौवे की नशे की आदत नहीं छूटती। कुछ साल बीत जाते हैं। अब कालू कौवा काफी ज्यादा बूढ़ा हो चुका था और तो और कालू कौवे की नशे की आदत भी छूट चुकी थी। कालू कौवे की पत्नी रानी कौवे की एक हादसे में मृत्यु हो गई थी, जिसके कारण कालू कौवा अब अपने बेटे राजू कौवे के साथ रहता था। लेकिन राजू कौवे को भी कालू कौवे की तरह नशे की आदत लग गई थी और वे राजू कौवा हर समय नशा करता रहता। और तो और राजू कौवा नशा करके कालू कौवे को बहुत मारता, जैसे कालू कौवा अपनी पत्नी और अपने बेटे को मारता था। अब कालू कौवे को मीनू चिड़िया की बातें याद आने लगी कि अगर आज तुम नशा करोगे तो कल को तुम्हारा बेटा भी नशा करेगा।
मीनू चिड़िया सही कहती थी कि अगर कल मैं नशा करूंगा तो आज मेरा बेटा भी नशा करेगा, और यही हो रहा है। आज मेरा बेटा कितना नशा करता है और वे नशा करके मुझे बहुत मारता है। अगर उस वक्त मैंने मीनू चिड़िया की बात मान ली होती तो आज मेरा बेटा बिल्कुल ठीक होता और वह इस नशे की लत में बिल्कुल नहीं लगा होता।
एक दिन राजू कौवा जब अपने घोंसले में होता है तो कालू कौवा राजू कौवे से कहता है,
बेटा तुम ये नशे की आदत छोड़ दो, ये नशे की आदत बहुत बुरी है। अगर आज तुम नशा करोगे तो कल को तुम्हारा बेटा भी नशा करेगा। देख लो, कल मैं नशा करता था तो आज तुम भी नशा कर रहे हो, इसीलिए बेटा तुम ये नशे की आदत छोड़ दो।
राजू कौवा कालू कौवे की बात समझ जाता है और अब राजू कौवा नहीं चाहता था कि राजू कौवे की आगे की नस्लें ये नशा करें। फिर राजू कौवा हमेशा हमेशा के लिए नशे की आदत को छोड़ देता है और अब कालू कौवा और राजू कौवा खुशी खुशी रहने लगते हैं। प्यारे दोस्तों, इस कहानी से हमें ये सीख मिलती है कि जैसी करनी वैसी भरनी, जैसा आप करोगे वैसा आपको एक ना एक दिन भरना ही होगा।
ये कहानी काफ़ी पुरानी एक भोलापुर नामी जंगल की है। वे जंगल काफ़ी बड़ा था। उस जंगल में कई अनेक प्रकार के पक्षी भी रहते थे। इस जंगल में रहने वाले पक्षी काफ़ी ज़्यादा प्यारे थे और इस जंगल के सभी पक्षी आपस में बहुत ही प्यार से रहते थे। एक दिन की बात है, एक दिन तोते मियाँ काफ़ी ज़्यादा उदास बैठे हुए होते हैं। इसको ख़राब हालत और मुरझाया हुआ देख मीनू चिड़िया और कबूतर भी काफ़ी परेशान हो जाते हैं और इससे परेशानी पूछते हैं। मीनू चिड़िया तोते से कहती है,
प्यारे तोते भैया, क्या हुआ? कल से आप बहुत ही ज्यादा परेशान दिखाई दे रहे हो।
क्या बताऊं मीनू चिड़िया, मेरी तो किस्मत ही फूट गई है।
क्यों, ऐसा क्या हो गया तोते भाई?
मीनू चिड़िया, क्या पता मेरा भाई राजू तोता मुझसे आखिर क्यों नाराज है।
कबूतर तोते मियाँ की बात सुनकर हैरान हुआ और बोला,
वो क्यों नाराज है तोते भैया? नाराजगी की कोई तो वजह होगी ना।
वो वजह ही नहीं बता रहा है कबूतर भैया।
तुम परेशान मत हो तोते भैया, हम उससे पूछते हैं। भला तुमसे भी कोई कैसे नाराज हो सकता है? तुम तो इतने अच्छे हो तोते भैया।
परेशान तोते को देखकर मीनू चिड़िया को बहुत दुख हुआ और मीनू चिड़िया बोली,
वो मान जाएगा तोते भैया, आप परेशान मत हो, हम उसे मना लेंगे।
अगले दिन मीनू चिड़िया और कबूतर उल्लू के पास बैठे होते हैं कि उसी समय वहां पर राजू तोता आ जाता है। राजू तोते को देखकर मीनू चिड़िया और कबूतर को परेशान तोते मियाँ की याद आ जाती है।
अरे मीनू चिड़िया और कबूतर, तुम भी उल्लू के पास आए हुए हो।
हाँ, हम किसी काम से आए थे यहाँ पर। क्यों, क्या हम यहाँ नहीं आ सकते हैं?
ओहो, तुम तो गुस्सा ही कर गए कबूतर भैया, मैंने तो बस तुमसे ऐसा ही पूछा था।
मैं गुस्सा नहीं हुआ, बस मैंने भी तुम्हें वैसे ही जवाब दिया।
मीनू चिड़िया समझ गई थी कि कबूतर को राजू तोते का यहाँ आना बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा है।
लेकिन मुझे तो लग रहा है कि तुमने गुस्से में कहा है और तुम मुझे नाराज भी लग रहे हो।
तुम्हें नाराजगी की कब से परवाह होने लगी?
इस तरह वे दोनों आपस में उलझने लगे थे। राजू तोते को कबूतर की बात समझ में नहीं आ रही थी, इसीलिए वे बोला,
ये तुम क्या कह रहे हो और क्यों कह रहे हो, मुझे समझ नहीं आई।
तुम्हें बड़ी अच्छी तरह से समझ आ जाएगा कि मैंने तुमसे ऐसा क्यों कहा, बस तुम थोड़ी देर बैठकर सोचो।
इन दोनों की बहस बढ़ी ही जा रही थी। मीनू चिड़िया ने इन दोनों को टोकना ही बेहतर समझा।
बस करो, तुम दोनों उलझने क्यों लग गए हो?
क्यों का जवाब तुम अपने दोस्त इस कबूतर से पूछो जिसने ये बात शुरू की है।
इससे तो मैं पूछ ही लूंगी, लेकिन इससे पहले मैं तुमसे ही कुछ ना पूछ लूं।
क्या मतलब? तुम्हें मुझसे क्या पूछना है मीनू चिड़िया?
हम उल्लू के पास भी इसीलिए आए हुए थे, अच्छा हुआ तुम यहाँ पर खुद आ गए।
क्या पूछना है मीनू चिड़िया, जल्दी पूछो।
बताओ, तुम अपने भाई तोते मियाँ से क्यों नाराज हो?
मीनू चिड़िया की बात सुनकर राजू तोता गुस्सा हो गया और बोला,
ये मेरा और मेरे भाई का मामला है, तुम कौन होती हो पूछने वाली?
राजू तोते का अंदाज बहुत बुरा था जो उल्लू को ना बहाया, इसीलिए उल्लू उसे टोकते हुए बोला,
ये तुम मीनू चिड़िया से किस लहजे में बात कर रहे हो राजू तोते? आखिर ये कौन होती है हमारे मामले में बोलने वाली? तुम दोनों भाई हमारे दोस्त हो और तुम दोनों भाइयों का यूं अलग होना हमें अच्छा नहीं लग रहा है, इसीलिए मीनू चिड़िया कबूतर और मैं तुमसे पूछ रहे हैं कि तुम तोते मियाँ से क्यों नाराज हो?
उल्लू ने बड़ापन दिखाते हुए पूछा, मगर वे तो एकदम बदतमीज था। मीनू चिड़िया के बाद अब उल्लू से भी वे बदतमीजी करने लगा।
मैं क्यों बताऊं, और मेरी मर्जी कि मैं अपने भाई से नाराज रहूं।
मीनू चिड़िया इसकी बात सुनकर बोली,
तुम्हारी इस मर्जी की वजह से तुम्हारा भाई बहुत परेशान है और इसने दो दिनों से कुछ खाया पिया नहीं है।
तो ना खाएं, मुझे इसकी कोई परवाह नहीं है।
लेकिन हमें तुम दोनों भाइयों की बहुत परवाह है।
तो ना करो, किसने कहा है करने को?
तुम लड़ने के बजाय वजह क्यों नहीं बता देते हो?
मीनू चिड़िया कबूतर और उल्लू को हार ना मानता देख राजू कौवे ने इन्हें अपनी वजह बता ही दी।
अच्छा तो फिर सुनो, तुम दोनों का दोस्त और मेरा भाई मुझे अपने साथ घर में रहने से खुश नहीं है और किसी तरह मुझे घर से निकालने के बहाने सोच रहा है।
तुम झूठ बोल रहे हो, तोता कभी ऐसा नहीं कर सकता है।
मीनू चिड़िया, मैं झूठ नहीं बोल रहा हूँ।
मीनू चिड़िया उल्लू और कबूतर को इसकी बात पर रत्ती बराबर भी यकीन नहीं था। कबूतर ने बेयकीनी से मजीद पूछा,
क्या तोते मियाँ ने तुमसे ऐसा खुद कहा है? नहीं, लेकिन वो सोच में ऐसा सोच रहा है, इसीलिए मैं अपना एक नया घर तैयार कर रहा हूँ।
हम तोते मियाँ को बहुत अच्छे से जानते हैं, वो मिला के जंगल के तमाम पक्षियों के साथ अच्छा सलूक करता है, फिर अपने भाई के साथ ही वो बुरा कैसे कर सकता है?
इसका मुझसे दिल जो भर गया है। नहीं, तुम्हें गलत फहमी हुई है राजू तोते। ना करो यकीन, लेकिन ना तो अब मैं इससे बात करूंगा और ना ही अब मैं इसके साथ रहूंगा।
और राजू तोता अपनी बात कहता हुआ वहां से चला गया। पीछे वे तीनों परेशानी से बैठे सोच रहे होते हैं। इन्हें राजू तोते की बात पर बिल्कुल भी यकीन नहीं आ रहा था। कुछ देर सोचने के बाद वे तीनों उड़ते हुए तोते मियाँ के घर पर आ जाते हैं और मीनू चिड़िया तोते मियाँ को सारी बात बताने लगती है।
मेरा यकीन करो मीनू चिड़िया, इसे गलत फहमी हुई है। मैं भला अपने छोटे और जान से प्यारे भाई के साथ ऐसा क्यों करूंगा?
फिर वो ऐसा क्यों कह रहा है तोते मियाँ? आखिर कुछ तो हुआ है ना?
कबूतर और उल्लू भी साथ में सोच में पड़ गए थे। कबूतर बोला,
कोई तो बात है तोते मियाँ, वरना राजू तोता इतनी बड़ी बात खुद से नहीं कर सकता है। मीनू चिड़िया, कहीं ऐसा तो नहीं कि किसी पक्षी ने राजू तोते को तोते मियाँ के खिलाफ भड़का दिया हो? मुझे तो ऐसा ही लगता है कि किसी पक्षी ने राजू तोते को तोते मियाँ के खिलाफ भड़का दिया होगा, जब भी तो राजू तोता ये घर छोड़ देने की बातें कर रहा है।
उल्लू की ये बात सुनकर तोते मियाँ दोबारा से उछल उठे।
हाँ हाँ, ऐसा हो सकता है, किसी पक्षी के कान मेरे खिलाफ भरे होंगे ताकि हम दोनों भाई जुदा हो जाएं।
तो फिर ठीक है, हम भी पता कर लेते हैं कि ये हरकत किसने की है।
तभी वहां पर राजू तोता आ जाता है और इन चारों को एक साथ बैठा देखकर बड़ा सामना बनाया और अपना सामान समेटने का बोला।
मैंने अलग घर बना लिया है तोते मियाँ, अब मैं वहाँ जा रहा हूँ, अब तुम यहाँ खुशी से रहो।
तोते मियाँ को अपने भाई का यूं जाना बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा और वे अपने भाई से बोला,
मत जाओ राजू तोते, मैंने तुम्हारे लिए कभी बुरा नहीं सोचा। चाहने की बात तो रहने ही दो तोते मियाँ। तुम मुझे बताओ तुम्हें कैसा लगा और क्यों लगा कि मैं ऐसा चाहता हूँ, या फिर बता दो कि किसी ने तुम्हारे कान भरे हैं।
राजू तोता इस चक चक से तंग आ गया और उसने सच बोल ही दिया।
तुम्हारे इरादे मुझे कौवे ने बताए हैं।
फिर उन तीनों ने अपने सर पीटे, क्योंकि कौवे का काम तो झूठ बोलना और दूसरों के कान भरना था। मीनू चिड़िया ने राजू तोते को समझाया और उससे कहा,
पागल तोते, तुम्हारे कान कौवे ने भरे हैं और इससे तुम दोनों भाइयों का प्यार बर्दाश्त नहीं होता। और देखो किस तरह तुम इसकी बातों में आ गए।
वो मेरा दोस्त है मीनू चिड़िया, तो फिर वे मेरे कान क्यों भरेगा?
तुम अभी छोटे हो राजू तोते, इसीलिए दुनिया के तौर तरीकों से तुम नावाकिफ हो। अच्छा तुम एक बात बताओ, क्या तुमने कभी तोते मियाँ के मुंह से ये सुना है कि वे तुम्हें इस घर में नहीं रखना चाहते हैं?
नहीं मीनू चिड़िया।
तो फिर तुमने इसकी बात का क्यों यकीन किया? चलो शाबाश, तोते मियाँ के साथ रहो, तोते मियाँ तुमसे बहुत प्यार करता है।
राजू तोता फौरन तोते मियाँ के गले लग गया। इसे अपनी गलत फहमी समझ में आ गई थी। प्यारे दोस्तों, इस कहानी से हमें ये सीख मिलती है कि हमें कभी भी बिना देखे किसी भी बात पर यकीन नहीं करना चाहिए। तो प्यारे दोस्तों, आप लोगों को ये कहानी कैसी लगी हमें कमेंट कर कर ज़रूर बताएं। हमें आपके कमेंट का बेसब्री से इंतज़ार रहेगा।